Very encouraging. I think मेरे लिए ये जो सफ़र रहा है Satyamev Jayate का बहुत इंकरेजिंग रहा है और बहुत कुछ मुझे यार बहुत बहुत शुक्रिया तुम लोगों का, आप सबका कि आप लोग आए। और हम लोग नया Season शुरू कर रहे हैं Satyamev Jayate का, और मुझे बड़ी खुशी है कि मैं आप लोगों के साथ ये शेयर कर रहा हूँ जो हमारा आज प्रोमो है, जो हमने प्रोमोज लॉन्च किए हैं, कुछ दो तीन दिन पहले टीवी पे आए और कुछ आज नए भी हैं जो आप देखेंगे जो अब तक लॉन्च नहीं हुए हैं। तो पहले हम देखें, हम लोग प्रोमोज देखें, फिर हम लोग बातचीत करते हैं। Can we play the promos? तो दोस्तों ये हमने नए Season की शुरुआत की है इस कैंपेन से। इस कैंपेन में बेसिकली हमें लगा कि जो दो तीन साल से हम काम कर रहे हैं अलग-अलग विषयों पर, उसमें बहुत सारी चीज़ें आगे बढ़ी हैं, बहुत सारे लोगों ने अपने लेवल पे काम किया है, तो हमारा कैंपेन उनके बारे में होना चाहिए और वो जो जो कर पाए हैं। चूँकि चूँकि हमारा जो शो है वो बेसिकली कम्युनिकेशन शो है, हम लोगों को जानकारी देते हैं, एक किसी भी विषय के बारे में हम खुद समझते हैं, फिर उसको लोगों के साथ बांटते हैं। तो जो एक्चुअल स्टेप्स है, जो एक्चुअल कदम है, वो या तो लोग ग्रास रूट लेवल पे लेते हैं या संस्थाएं लेती हैं या सरकार, कई दफ़ा सरकार लेती है। तो जितनी भी तब्दीलियां आई हैं, जैसे महाराष्ट्र में जो आंकड़ा बढ़ा है आठ नब्बे से बढ़ के नौ सौ चालीस आ गया, ये बहुत बड़ी बात है। मतलब लाखों बच्चियों की जान बची है इन दो सालों में। तो ये जो चीज़ें अब हुई हैं, ये जो तब्दीलियां हुई हैं, ये लोगों के काम से हुई हैं, जो ऑन ग्राउंड लोग काम कर रहे हैं। कभी-कभी वो सरकार होती है, एडमिनिस्ट्रेशन होती है, कभी-कभी वो लोग होते हैं, एनजीओज हैं। तो ये पूरा कैंपेन इन लोगों के बारे में है जिन्होंने, और इसका थॉट है मुमकिन है, क्योंकि अक्सर मैं देखता हूं कि लोग कहते हैं कि यार हिंदुस्तान में कुछ बदलेगा नहीं। मैंने भी कहा है कभी-कभी, निराश हो जाते हैं हम लोग, हम लोग बोलते हैं यार कुछ बदलेगा नहीं, मुमकिन कुछ नहीं होगा। तो ये जो एक्सपीरियंस है Satyamev Jayate का, जो मेरा, मैं अपना एक्सपीरियंस बता रहा हूं आपको, पर्सनल एक्सपीरियंस बता रहा हूं, ये एक्सपीरियंस के बाद मुझे कंफर्म हो गया कि मुमकिन है, चेंज मुमकिन है और हमसे ही होगा, क्योंकि हम चेंज वो देख रहे हैं। और ये तो हमने आपको पांच छह कहानियां दिखाई हैं, ऐसी हमारे पास पचास साठ हैं, और ये हम ढूंढने नहीं निकले थे <laughs> क्योंकि हमारा Season 1 खत्म हुआ था, हम Season 2 की प्रिपरेशन में जब रिसर्च के लिए निकले तो लोगों को जब पता चलता है कि अरे ये तो Satyamev Jayate टीम है, तो वो बोलते हैं जैसे नागपुर में अरे वो दुकान खुली है, तो वो मतलब हमको ऐसे पता चला कि ये चीजें ऑटोमेटिकली हमको पता चला कि ये चीजें हो रही हैं, हम ये ढूंढने नहीं निकले थे ये कहानियां।
मध्य प्रदेश सरकार ने जेनरिक मेडिसिन्स पूरे राज्य में हज़ारों दुकानें खोली हैं, तो पूरे जितने लोग हैं मध्य प्रदेश में टेस्टिंग भी फ्री होती है, दवाएं भी मुफ्त में मिलती हैं लोगों को। तो ये बहुत बड़ी बात है, कितने लाखों लोगों को इससे फ़ायदा होता है। तो हमें लगता है कि मुमकिन है और इसी जज्बे से, इसी जज्बात से हम आगे बढ़ रहे हैं अपने नए Season की तरफ। कैसे लगा? एक्चुअली ये तो <laughs> पाँच छह फिल्में हैं आप, मतलब मैं तो देखता हूँ तो मुझे रोना आ जाता है, मैं बड़ा जज्बाती भी हूँ। हाँ, या या क्योंकि actually these are common people, you know. जैसे नाजिया है, नाजिया एक लड़की है, उसका क्या ना उसके पास कुछ पैसे ज़्यादा है, ना कोई पॉलिटिकल स्ट्रेंथ है, ना कुछ है, वो आगे आके एक लड़की की हेल्प करती है, कितनी बड़ी बात है। तो it's very encouraging. I think मेरे लिए ये जो सफ़र रहा है Satyamev Jayate का, बहुत इंकरेजिंग रहा है और बहुत कुछ मुझे सीखने को मिला है। और मुझे इसलिए बड़ी खुशी हो रही है कि हम लोग दोबारा आ रहे हैं एक नए Season के साथ। और मैं चाहता हूँ कि जिस तरह से लोग जुड़े हैं अब तक इस प्रोग्राम के साथ, वो उसी जोश से, उसी जज्बात से, उसी मोहब्बत और प्यार से एक बार फिर जुड़ें। हमारे पास अलग-अलग नए टॉपिक्स हैं जो बहुत ही इम्पॉर्टेंट हैं, बहुत ही इंटरेस्टिंग हैं और एक नए अंदाज में हमने शो भी हमने कुछ चेंजेस किए हैं। मैं आपको बताऊं, एक बहुत अहम चेंज जो हमने इस शो में किया है वो ये है कि आज तक लोग मेरी बात सुन पाते थे।